हेलो हाय फ्रेंड, आप लोग कैसे आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप के नया आईडी कैसे बनाएंगे। तो व्हाट्सएप को नया आईडी बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद में सबसे पहले आपको व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको लैंग्वेज चूज करने का बोलेगा, तो आप लोग आप जिस भी लैंग्वेज में आपको इसको चलाना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं इंग्लिश रहने देता हूँ, अगर आप हिंदी में रखना चाहते हैं तो यहाँ पे हिंदी को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम इंग्लिश में चलाना चाहते हैं तो इंग्लिश पे सिलेक्ट है, और सिलेक्ट के बाद में उसके बाद में आपको यहाँ पे इस वाले एरो पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको यहाँ पे यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे बोलेगा आपको अलाउ करने के लिए, तो सिंपली आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद में यहाँ जिस भी नंबर से आप चलाना चाहते हैं वो नंबर यहाँ पे डायल कीजिए। तो मैं अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे डायल कर लेता हूँ, आप अपना नंबर यहाँ पे डायल कर लीजिए। नंबर डायल करने के बाद में सिंपली यहाँ पे लिखा है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है। अगर आपका नंबर यहाँ पे गलत हो चुका है तो यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके और नंबर को फिर से चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपका नंबर सही है तो यस पे क्लिक कीजिए। यस पे क्लिक करने के बाद में अगर आपका सिम इसी नंबर में, इसी फ़ोन में है तो ऑटोमेटिक वेरीफाई कर लेगा। अगर ये सिम किसी दूसरे फ़ोन में है तो वहाँ पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी उसमें जाएगा, तो जो ओटीपी जाएगा वो छः नंबर का जो छः अंक का ओटीपी जाएगा उसको यहाँ पे डालना पड़ेगा। डालने के बाद में वेरीफाई हो जाएगा। तो हमारा सिम इसी मोबाइल में है इसलिए हमको यहाँ पे ऑटोमेटिक वेरिफिकेशन कर लिया है। तो सिंपली यहाँ पे हम बोल रहे हैं कंटिन्यू करने के लिए, तो सिंपली आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो यहाँ पे सिंपली आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे अलाउ मांग रहा है, तो सिंपली आपको अलाउ कर देना है। और यहाँ पे जितना अलाउ मांग रहा है सबको अलाउ कर देना है आपको। अलाउ करने के बाद में यहाँ पे अगर आपके नंबर से पहले से व्हाट्सअप चालू है तो यहाँ पे बोल रहा है रीस्टोर करने के लिए। अगर आप व्हाट्सअप का बैकअप लिए हैं तो यहाँ पर रीस्टोर कर सकते हैं, और नया आईडी बना रहे हैं तो यहाँ पे सिंपली आपको स्किप पे आप में नहीं आएगा, हम सिंपली स्किप पे क्लिक करते हैं। उसके बाद में सिंपली यहाँ पे बोल रहा है कि आप अपना फ़ोटो कोई लगा लीजिए, तो आप फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप कैमरा से डायरेक्ट फ़ोटो खींचकर अभी के फ़िलहाल लगा सकते हैं। और आपके फ़ोन में ऑलरेडी फ़ोटो है तो यहाँ गैलरी पे क्लिक कीजिए, और क्लिक करने के बाद में जो भी फ़ोटो यहाँ पे लगाना चाहते हैं उस फ़ोटो को सिलेक्ट कर लीजिए। मैं एक फ़ोटो यहाँ पे कोई सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो हम मान के चलिए इस फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद में इस फ़ोटो को यहाँ से हम सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद में आप जितना फ़ोटो को सिलेक्ट करना चाहते हैं उतना सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ पे।
और सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे डाउन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे हमारा फ़ोटो ये लोड हो चुका है। लोड होने के बाद में अब आपका जो भी नाम है यहाँ पे नाम डाल लीजिए। तो मैं अपना नाम डाल लेता हूँ। तो यहाँ पे हम अपना नाम डाल लिए हैं। डालने के बाद में सिंपली आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपका व्हाट्सअप इंस्टॉल हो रहा है। यहाँ पे आपका व्हाट्सअप यहाँ पे चालू हो चुका है। तो हाँ, यहाँ पे देखिए हमारा व्हाट्सअप चालू हो चुका है और यहाँ से आप जो भी करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। हम जान चुके हैं कि कैसे आप न्यू नंबर से व्हाट्सएप को चालू करेंगे। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। अगर हमारे इस वीडियो से आपको हेल्प मिला है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आपका कोई सवाल सुझाव है तो हमारे वीडियो कमेंट बॉक्स खुला है, उसमें जाकर कमेंट कीजिए। चलिए हम इस वीडियो कहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।